नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. दोस्तों, आज जो एपिसोड हम लोग करने जा रहे हैं ये एपिसोड बेहद खास है और पूरी तरीके से जनता की डिमांड पर ये एपिसोड आधारित है। आप दर्शकों ने बार-बार मुझसे मेरे वीडियोस में कमेंट करके पूछा, मुझे व्हाट्सएप किया, ईमेल किया और बार-बार लोगों ने ये बताने पर बाध्य किया, मजबूर किया कि इस बार लोकसभा चुनाव में किसकी कितनी सीटें आ रही हैं और क्या modi और amit shah का भाग्य क्या कहता है। बार-बार लोगों ने ये जानना चाहा कि bjp को कितनी सीटें मिलेंगी, एनडीए को कितनी सीटें मिलेंगी और india alliance का जो गठबंधन है वो किस तरफ जा रहा है। तो आज का एपिसोड जो है ये खास इस मायने में है, मैं आपको आज बताऊंगा, आज एक एक तार तार खोल दिया जाएगा सबकी कुंडली का कि bjp की क्या स्थिति रहने वाली है। bjp पार्टी की स्थापना दिवस के हिसाब से हम लोग कुंडली बनाएंगे, congress की स्थापना दिवस के हिसाब से congress की कुंडली बनाएंगे, इंडिया गठबंधन जो अभी सबसे नया बना हुआ गठबंधन है उसकी स्थिति क्या कहती है, जिस दिन वो उसको घोषित किया गया, बनाया गया, उस दिन की कुंडली के हिसाब से समझेंगे कि इस गठबंधन का भविष्य कैसा रहने वाला है। साथ ही साथ Narendra Modi, Rahul Gandhi, केजरीवाल जैसे लोगों की कुंडली पर तो हम लोग चर्चा करेंगे ही और पहले भी चर्चा कर चुके हैं। देखिए, ज्योतिष में राजनीति के बारे में हमारे शास्त्रों में ऋषि मुनियों ने कुछ कहा है, वो भी मैं आपको पहले बता देना चाहता हूं इस कार्यक्रम को शुरू करने से पहले। सबसे पहली बात तो ये कही गई कि राज्य सत्ता से संबंधित भविष्यवाणी किसी ज्योतिषी को नहीं करनी चाहिए। इसके लिए हमारे शास्त्रों में सीधे तौर पर मना किया गया है। और मना करने का कारण क्या है कि पुराना समय जो था राजाओं महाराजाओं का था, किसी ज्योतिषी ने कोई बात जेन्युइनली कह दी, राजा को पसंद नहीं आई तो उस ज्योतिषी के साथ कुछ भी हो सकता है। ऐसा मेरे ही परिवार के महामहोपाध्याय पंडित श्री अयोध्यानाथ शर्मा जी जो हमारे पर पितामह जी थे, उनके साथ घटना हो चुकी थी, क्योंकि हम लोग राजयोषी परिवार से हैं, तो राजस्थान के एक बड़े राज परिवार ने उनको आमंत्रित किया। राजा साहब को वर्ल्ड वॉर टू में पार्टिसिपेट करने जाना था, उनकी कुंडली देखी तो हमारे पर दादाजी ने, मेरे पिताजी के दादाजी ने उनसे कहा कि आप इस स्टेशन से, अपने स्टेशन से, आपका राज्य है, आपकी ट्रेन है, इस स्टेशन से ट्रेन न पकड़ करके आप अगले स्टेशन से पकड़िएगा, चीजें ठीक नहीं है, अनहोनी हो सकती है। अगले स्टेशन पर राजा साहब गए, ट्रेन उनके स्टेशन से निकली, अगले स्टेशन तक पहुंच नहीं पाई, भीषण रेल दुर्घटना हुई और कोई भी यात्री उसमें नहीं बचा। तो उसके बाद राजा साहब इतने प्रभावित हो गए, उन्होंने कहा कि हमारे राज्य में बारिश नहीं हो रही है पिछले चार पांच साल से, आप वर्षा से संबंधित फलादेश करिए। उन्होंने जो फलादेश किया वो फलादेश ये दिखाता था कि अभी और दो साल सूखा की स्थिति रहेगी, दो साल बाद जो है वर्षा होगी। तो राजा साहब को ये बात अच्छी नहीं लगी। राजा साहब ने उठा करके हमारे पर पिताजी, पर पितामह जी को कारागार में डाल दिया। ये एकदम सच्ची घटना आपको बता रहा हूं, उस राज्य का नाम मैं नहीं ले रहा, उनके इतिहास में सब सारी चीजें दर्ज हैं। राजस्थान का ही बड़ा नामी चर्चित राज्य है।
तो अब दो साल तक परपितामह जी को जेल की यातनाओं को सहना पड़ा, जेल में रहना पड़ा, कारागार योग बना और जब वर्षा हुई उनके फलादेश के अनुसार तब उनको कुछ संपत्ति दे करके, कुछ जमीनें वगैरह दे करके उसका ऑफर उनको दिया गया। वो इतने रुष्ट थे राजा के व्यवहार से कि उन्होंने सारी संपत्ति और सारे जमीनों वगैरह को ठोकर मार दी और अपने शिष्य को उनका राज्योची बना करके वो वापस लौट आए। तो ऐसी चीजें होती हैं शास्त्रों में, इसलिए मना किया गया कि कभी भी राजनीति से संबंधित फलादेश किसी ज्योतिषी को नहीं करना चाहिए। तो और दूसरी चीज क्या है, दूसरा यह भी सिद्धांत लिखा हुआ है कि जो चीज आपको दिखे, आपको किसी के मुंह को देख करके बात नहीं करनी है कि अगले व्यक्ति को पसंद आएगी कि नहीं पसंद आएगी। जो चीज दिखे आपको वो बोलनी चाहिए। आपकी प्रेफरेंसेस क्या है, आपकी पसंद नापसंद को ताक पे रख करके आपको फलादेश करना चाहिए। बहुत सारे ज्योतिषी हैं, मैंने केजरीवाल जी की गिरफ्तारी की बात कही तो उस आ, कुछ ज्योतिषियों ने यह भी कहा कि 26 मार्च को जी ग्रह बदल रहे हैं केजरीवाल जी के और 26 मार्च के बाद वो कभी भी बाहर आ जाएंगे। ऐसा नहीं हुआ। ना मैं केजरीवाल जी का समर्थक हूं, ना मैं भाजपा का समर्थक हूं। मैंने एज अ ज्योतिषी मुझे जो दिखी मैंने वो बात कही। अब कुछ लोग जो है वो modi विरोध में आजकल बता रहे हैं कि इसके पहले, अभी तो लोकसभा चुनाव की स्थिति है, इसके पहले उन्होंने भविष्यवाणियां आकर के यूट्यूब पे की कि अगले जो तीन राज्य चुनाव हो रहे हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, पूरा का पूरा साफ हो जाएगा, bjp साफ हो जाएगी। ऐसा नहीं हुआ। आप अगर ऐसा कोई फलादेश करते हैं तो आपकी बात से समझ में आता है कि आप किसी एक पक्ष की तरफ होकर के बात कर रहे हैं या आपकी अपनी क्या विचारधारा है। ज्योतिषी की अपनी कोई भी विचारधारा हो, उसके फलादेश में वो बात नहीं झलकनी चाहिए। आप किसी भी एक पक्ष की तरफ होकर के झुक करके फलादेश न करें। ज्योतिष का ये सिद्धांत कहता है जो चीज जैसी दिखे आपको वैसी बतानी चाहिए। अब सच्चाई हमारे आपके सामने है, आज 28 अप्रैल हो गई और केजरीवाल जी अभी भी कारागार में ही हैं। तो ज्योतिष ऐसे फलादेश नहीं करता, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। तो आज मैं आपको ये सारी भूमिका इसलिए बता रहा हूं कि जो भी मैं कहूंगा वो पूरी तरीके से जेन्युइन होगा, जो मुझे दिखता है, मेरी अपनी छोटी सी जानकारी है, छोटा सा ज्ञान है ज्योतिष का। मैं अपने को बहुत बड़ा ज्योतिषी होने का दावा भी नहीं करता। जो थोड़ा बहुत ज्ञान है उससे संबंधित जो कुछ भी मुझे समझ में आता है वो मैं बताऊंगा। सच हो गलत हो, वो जो भी बोल रहा हूं मैं जेन्युइन बोल रहा हूं, उसमें कहीं किसी एक व्यक्ति का किसी का पक्ष नहीं है। देखिए 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या होगा इसको समझने के लिए हम लोगों को सबसे पहले यह समझना पड़ेगा कि साल 2024 कैसा रहने वाला है ज्योतिष के दृष्टिकोण से। उसका कैलकुलेशन मैं आपको सिद्ध करूंगा कि किस तरीके से किस राजनेता के पक्ष में जा रहा है।
वैदिक ज्योतिष के अनुसार ये साल 2024 देश के लिए बहुत ही विशेष और बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि इसमें गुरु बृहस्पति मेष राशि से निकल करके वृषभ राशि में भ्रमण करेंगे। वहीं कर्मफल दाता शनि देवता भी अस्त होकर के एक बार उदित होंगे, साथ ही वक्री भी रहेंगे। शनि देव शश राजयोग भी बना रहे हैं, साथ ही साथ इस साल 2024 में पूरे साल शनिदेव का प्रभाव रहने वाला है, क्योंकि इस साल का अंक है आठ। 2024, 2024, 2 और 2 4 और 4 8 होता है। ये शनि देवता का मूलांक है और अंक आठ जो है ये शनि देवता के आधिपत्य वाला अंक है। वहीं शनि देवता को आम जनता का कारक माना जाता है और ये साल 2024 में पूरे साल धर्म और आध्यात्म की राशि कुंभ में संचरण करेंगे। वहीं हिंदू ज्योतिष में ग्रंथों के हिंदू ज्योतिष के ग्रंथों में मंदिर और देवालय से संबंधित कुंभ राशि को ही माना जाता है, क्योंकि अब शनि देवता कुंभ राशि में है तो इस साल जो इसका गोचर होगा 22 जनवरी को बहुप्रतीक्षित राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह भी हम सब लोगों ने देखा। तो आप इसकी, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पहले 2024 को समझ लीजिए कि देखिए शनि देवता कुंभ में थे, कुंभ धर्म कर्म से संबंधित है, मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो गई। वहीं शनि ग्रह को नौकरी का कारक माना जाता है, इसलिए लोकसभा के इस चुनाव में नौकरी सबसे बड़ा मुद्दा बनकर के उभरा है। अब हम लोग बात कर लेते हैं, साल की बात हो गई, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि भारतवर्ष की कुंडली क्या कहती है। भारत देश की कुंडली वृषभ लग्न की है, जबकि राशि इसकी जो है कर्क है। भारत को शनि देवता की महादशा में आजादी प्राप्त हुई थी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि प्रजा के कारक हैं, शनि कमजोर वर्ग का भी प्रतिनिधित्व करते हैं। यही कारण है कि चुनाव में इस वर्ग की भूमिका सबसे महत्वपूर्ण होती है। इस साल भी यही स्थिति दिख रही है। राजनीतिक दलों को इस वर्ग को आकर्षित करने के लिए बहुत कड़ी मेहनत करनी होगी, क्योंकि शनि स्वराशि का होकर के गोचर कर रहे हैं। शनि न्याय के भी कारक हैं, शनि को कर्मफल दाता भी कहा गया है। भारत को मजबूती प्रदान करने में शनि की महत्वपूर्ण भूमिका है। 16 मार्च को शनि देवता अपनी ही राशि में विराजमान थे जब 2024 लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा की गई। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि 2024 शनि देवता की भूमिका और भारत की कुंडली में शनि देवता की भूमिका को समझना बहुत जरूरी है। और किस राजनेता की कुंडली इस समय वर्तमान परिस्थिति में, वर्तमान गोचर में शनि के प्रभावित प्रभाव से ग्रसित है, शनि के प्रभाव में चल रही है, उससे आपको सारा खेल समझ में आ जाएगा कि होने क्या वाला है। जिस दिन चुनाव की तारीखों की घोषणा हुई उस दिन कर्क राशि में चंद्रमा का गोचर ग्यारहवें भाव में था, जो इस चुनाव को बहुत खर्चीला बना सकता है। 18वीं लोकसभा के लिए चल रहे इस चुनाव में नए कीर्तिमान आपको खर्च के देखने के मिल सकते हैं। गलतियों गलतियों को करने वाले लोग दंडित भी होंगे इस चुनाव में। ये चुनाव भारत की दिशा और दशा दोनों को बदलने वाला सिद्ध होगा। चुनावी लोकतंत्र, चुनाव जो है वो लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व कहा गया, लोकतंत्र का महापर्व इसे कहते हैं। इसलिए इस दिन का पंचांग बहुत विशेष हो जाता है। शुभ कार्यों को करने के लिए शुभ मुहूर्त और पंचांग का अध्ययन करने की परंपरा हमारे देश में प्राचीन काल से है। 16 मार्च 2024 के दिन ग्रह नक्षत्र की ऐसी चाल थी और क्या क्या इसमें शुभ योग बने इसको भी समझ लेना बहुत आवश्यक है। आपको एक बात और बता दूं कि जिस किसी ने भी तारीखों की घोषणा की है इस बार लोकसभा चुनाव के लिए, उसने हर पक्ष को ध्यान में रखा है। उन्होंने पंचांग को, मुहूर्त को महत्व देते हुए तिथि का निर्धारण किया कि किस तिथि में चुनाव की घोषणा की जानी चाहिए। 16 मार्च को उन्होंने चुनाव की घोषणा की, वो चाहते तो 17 मार्च को भी कर सकते थे। हमारे आपके लिए तो सुनने में सामान्य लगता है, लेकिन नहीं, 17 मार्च से होलाष्टक लग रहा था, इसीलिए 17 से पहले पहले 16 मार्च को तारीखों की घोषणा कर दी गई। अगर उसके बाद करने का विचार करते तब होली तक इंतजार करना पड़ता, 25-26 मार्च के बाद बहुत विलंब हो सकता था, इसलिए उन्होंने 16 मार्च को जो है तिथि की चुनाव की तारीखों की घोषणा कर दी। पंचांग के अनुसार 16 मार्च 2024 शनिवार को, वो भी शनिवार का ही दिन था, कई शुभ योगों का निर्माण हो रहा था। रात्रि नौ बजकर के उनतालीस मिनट तक सप्तमी की तिथि थी, दोपहर चार बजकर के छह मिनट तक रोहिणी नक्षत्र और फिर उसके बाद मृगशिरा नक्षत्र था। पंचांग के अनुसार इस दिन वाशी योग, आनंदादि योग, सुनफा योग, बुधादित्य योग, प्रीति योग, सर्वामृत योग बना हुआ था। दोपहर बारह बजकर के पंद्रह मिनट से एक बजकर के तीस मिनट तक अभिजित मुहूर्त भी इस दिन पड़ रहा था। 16 मार्च को वृषभ राशि में चंद्रमा का गोचर हो रहा था। भारत देश की कुंडली भी वृषभ लग्न की है। इस दिन वृषभ राशि में शश योग बना हुआ था। शास्त्र के अनुसार शश योग का निर्माण तब होता है जब शनि अपनी ही राशि में मूल त्रिकोण या उच्च का होकर के केंद्र में विराजमान होते हैं। वर्तमान समय में शनि कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। कुंभ राशि के स्वामी स्वयं शनि देवता है। यहाँ शनि के साथ मंगल और शुक्र की मौजूदगी भी त्रिग्रही योग बना रही थी। शनि जनता के कारक भी हैं। चुनाव आयोग द्वारा 16 मार्च को चुनाव की घोषणा के समय वृष राशि में शश योग बनने से चुनाव में भारत के लिए शुभ योग का लाभ मिलता दिखाई देता है। ज्योतिष ग्रंथों में ऐसा बताया गया कि शश योग में राजनीति से जुड़े कार्यों में विशेष सफलता प्राप्त होती है। तो देखिए, पहले देखा गया कि शश योग किस दिन बन रहा है, वो 16 मार्च को बन रहा था, तो इस वजह से 16 मार्च को तारीखों की घोषणा की।
यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में जन्म के समय यह योग होता है तो व्यक्ति साधारण कुल में जन्म लेकर के भी राजनीति में विशेष सफलता को प्राप्त करता है। साथ साथ राजनीति का वह व्यक्ति बहुत माहिर होता है। होलाष्टक लगने से ठीक पहले चुनाव की घोषणा होना यह दर्शाता है कि 2024 लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान करते समय दिन, तिथि, मुहूर्त इत्यादि का योग वगैरह का बहुत विशेष ध्यान रखा गया कि राजयोग किस समय बन रहा है, किस समय में घोषणा करना चाहिए, जो देश के लिए शुभ हो, देश के लिए कल्याणकारी हो। व्यक्ति विशेष की बात यहाँ नहीं हो रही है, देश का कल्याण इस चुनाव से हो, देश का भाग्य इस चुनाव से तय हो, देश अच्छी दिशा में जाए, इस चीज का ध्यान रख करके तारीखों की घोषणा की गई। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में bjp ने 37% मत प्राप्त किए थे, करते हुए 534 में से 303 सीट जीत करके सत्ता में वापसी की थी। यह प्रदर्शन 2014 के लोकसभा चुनाव में Narendra Modi जी के नेतृत्व में 31% मत के साथ दो सौ बयासी सीट जीत लेने से अधिक बढ़ा था। ज्योतिषीय दृष्टिकोण से यह देखना आवश्यक होगा कि क्या bjp सत्ता में इस बार वापसी कर पाएगी, और यदि हां तो क्या पिछली बार से अधिक बहुमत के साथ, जैसा कि प्रधानमंत्री modi बार-बार दावा कर रहे हैं, या फिर उसे सरकार में आने के लिए कुछ नए सहयोगियों की आवश्यकता पड़ सकती है। bjp और Narendra Modi जी की कुंडली जांचने से, देखने से पहले, उस पर चर्चा करने से पहले विपक्षी दलों के गठबंधन और congress की क्या स्थिति है इसको भी समझ लेना आवश्यक होगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे नए-नए बने हुए गठबंधन india alliance के बारे में। 18 जुलाई 2023 को कर्नाटक के बेंगलुरु में शाम चार बजकर के बीस मिनट पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में 27 विपक्षी दल के नेताओं ने अपने गठबंधन का नाम इंडिया गठबंधन घोषित किया। विपक्षी दलों के इस गठबंधन की घोषणा करते समय वृश्चिक लग्न का उदय हो रहा था, जो इस india alliance के जन्म का लग्न माना जाएगा। नवम भाव में चंद्रमा, बुध और सूर्य की युति बनने से बन रहे राजयोग और धन योग के चलते गठबंधन में, गठबंधन को मीडिया में बहुत अच्छा प्रचार मिला। जनता में एक इनकी जो, जो इनका प्रभाव गया शुरू, शुरुआती दौर में वो बहुत पॉजिटिव रहा। लेकिन वृश्चिक लग्न के लिए अशुभ ग्रहों शनि में शुक्र की विश्वोत्तरी दशा के चलते india alliance के दलों में जल्द ही मतभेद उभरने लगे और फिर इसके बड़े घटक दल जनता दल यूनाइटेड के नीतीश कुमार और जो है उन्होंने इसको गठबंधन को छोड़ करके modi जी का साथ अपना लिया और उधर Mamata Banerjee ने भी चुनाव के बीच में कह दिया कि गठबंधन का तो नाम भी मत लो। तो शुरुआती तो रुझान जो रहा, शुरुआती प्रभाव जिसको आप कहेंगे वो बहुत अच्छा था, जो बाकी और योग बन रहे थे, लेकिन इसका जो लग्न का प्रभाव है वो बहुत लॉन्ग टर्म नहीं है, बहुत लंबे समय तक जनता के ऊपर कोई प्रभाव छोड़ने वाला समझ में नहीं आता है। india alliance के वृश्चिक लग्न की कुंडली में वर्तमान में जनवरी 2024 से जून 2024 के बीच शनि में शुक्र में बृहस्पति की विंशोत्तरी दशा चल रही है। प्रत्यंतर दशा के स्वामी जो हैं वो गुरु विवाद के छठे भाव में राहु से युत होकर के शनि की तीसरी दृष्टि से पीड़ित भी हैं। ऐसे में india alliance को बहुमत से चुनाव जीतने की ज्योतिषीय संभावना नहीं बन रही है, लेकिन सूर्य और चंद्रमा के नवम भाव में बने रह, बन रहे राजयोग के चलते इस गठबंधन को कुछ बड़े दलों जैसे congress, सपा, द्रमुक को पिछले चुनाव की तुलना में अधिक सीटें मिल जाए ऐसी भविष्यवाणी की जा सकती है। तो गठबंधन के जो बड़े घटक दल हैं उसमें जो है कुछ उनकी सीटों में वृद्धि जरूर होगी। आप मान सकते हैं कि शरद पवार और उद्धव ठाकरे जो है वो महाराष्ट्र में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। यही कुछ दो ही चार लोग उसमें दिखाई देते हैं। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी है, Mamata Banerjee रही नहीं, केजरीवाल की स्थिति आप देख ही रहे हैं कि उनकी पार्टी ही अभी इस समय संघर्ष के दौर से गुजर रही है। दिल्ली तो जीत पाना इस समय उनके लिए बहुत मुश्किल समझ में आता है। अब अगर हम लोग congress पार्टी के बारे में, congress पार्टी की कुंडली क्या कहती है उसके बारे में चर्चा करें तो वो ज्यादा आवश्यक होगा समझ लेना कि हम लोग congress की जो कुंडली बना रहे हैं, क्योंकि congress भी यहाँ आप देखेंगे दो है, एक तो भारत की आजादी के समय की congress और बाद में आकर के उस congress में इंदिरा जी के समय में विभाजन हुआ। अभी हम लोग यहाँ जिस congress की बात कर रहे हैं या देश में जो congress इस समय सत्ता में है वो इंदिरा जी वाली congress है। तो यहाँ आपको मैं क्लियर कर दूं कि हम लोग इंदिरा गांधी वाली congress का जन्म विवरण, उस जिस तारीख को उसकी स्थापना हुई विभाजन के बाद, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। congress पार्टी की स्थापना कुंडली हम इंदिरा गांधी के द्वारा 2 जनवरी 1978 को पार्टी के विभाजन के समय की अगर लेते हैं, जिसमें मीन लग्न का उदय हो रहा है तथा चंद्रमा कन्या राशि में राहु के साथ युत है। वर्तमान में congress पार्टी की कुंडली में गुरु राहु गुरु की विंशोत्तरी दशा चल रही है। 17 फरवरी से 26 जून के बीच ये दशा रहने वाली है। गुरु मीन लग्न की congress पार्टी की कुंडली में चतुर्थ भाव में होकर के विवाद के छठे भाव के स्वामी सूर्य और बाधा के अष्टम भाव के अधिपति शुक्र से परस्पर दृष्टि संबंध बना रहे हैं, जो कि चुनाव में जीत की संभावनाओं को क्षीण कर देता है।
लेकिन अंतरदशा के स्वामी राहु का पंचमेश चंद्रमा से युति करके एक अच्छे योग का निर्माण करना congress पार्टी को लोकसभा की सीटों में कुछ वृद्धि के संकेत जो है, संख्या में कुछ वृद्धि हो जाए, ऐसे संकेत देखने को मिल सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं देश के प्रधानमंत्री आदरणीय modi जी की कुंडली के बारे में। modi जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। क्या 400 पार का जो उन्होंने एक टारगेट सेट किया है, अपनी पार्टी के लिए नहीं स्वयं के लिए, खुद इतनी मेहनत कर रहे हैं, बार-बार 400 पार की बात करते हैं। हर जगह आप देखें तो modi जी दौड़ दौड़ के भाग भाग के रैली कर रहे हैं। तो देखते हैं कि उनकी कुंडली क्या कहती है, क्या वो 400 पार की तरफ ले जाने का कोई इशारा देती है। 17 सितंबर 1950 को दोपहर के समय वडनगर मेहसाणा गुजरात में जन्मे प्रधानमंत्री modi की जन्म कुंडली वृश्चिक लग्न की है, जिसमें बन रहा चंद्रमा और मंगल का लक्ष्मी राजयोग उनको पिछले दो दशकों से पहले तो गुजरात और अब केंद्र की राजनीति में बड़ी सफलताएं देता आ रहा है। वहीं उनकी लोकप्रियता देश ही नहीं विदेश में भी बढ़ी है। साथ ही मंगल ग्रह इनको बड़े साहसी निर्णय लेने की क्षमता भी प्रदान करता है। आपकी कुंडली के पंचम भाव में राहु ग्रह स्थित है, साथ ही साथ लाभ भाव में स्थित बुध और दशमेश सूर्य की दृष्टि भी एक अच्छा राजयोग बना रहा है। अभी पीएम modi के लग्न में बैठे मंगल की महादशा और शनि की अंतर्दशा है। शनि देवता आपकी कुंडली में तीसरे और चतुर्थ स्थान के स्वामी है। तीसरा भाव मेहनत, संघर्ष, पराक्रम को दर्शाता है, लेकिन मंगल में शनि की कठिन दशा के चलते सभी राजयोग होने के बावजूद भी आपकी पार्टी का मत प्रतिशत और सीटों की संख्या कुछ कम होने के संकेत दिखते हैं, जिसके चलते आपको अपने गठबंधन में ज्यादा से ज्यादा क्षेत्रीय क्षत्रपों की सहायता लेनी पड़ सकती है। तो आप जितने ज्यादा से ज्यादा लोग अपने टीम में, एनडीए में, अपने गठबंधन में शामिल करेंगे, आपके लिए उतनी सुविधा होगी। अपने पार्टी के भाग्य पर या अपने दम पर 400 पार का दावा जो है वो थोड़ा सा मुश्किल होता है। ऐसी स्थिति जरूर बनती है कि जो आपने, आपकी पार्टी ने 303 का आंकड़ा पिछली बार छुआ था, उसके आसपास कहीं 270 से 300 के बीच में कहीं bjp का परफॉर्मेंस रहे, ऐसी स्थिति समझ में आती है। अगर bjp की स्थापना की हम लोग बात करें और उससे कुंडली बनाएं तो 6 अप्रैल 1980 को दोपहर ग्यारह बजकर के पैंतालीस मिनट पर दिल्ली में मिथुन लग्न की कुंडली bjp की बन रही है, जिसमें चंद्रमा में बुध की विंशोत्तरी दशा चल रही है। 17 फरवरी 2024 से 18 जुलाई 2025 तक यह दशा रहेगी चंद्रमा में बुध की। चंद्रमा bjp की कुंडली में छठे भाव में अच्छे नीच भंग राजयोग को बना रहा है, लेकिन अंतर्दशा के स्वामी बुध का केतु से कुंभ राशि में युति होना और उस पर से अप्रैल मई के महीनों में मंगल और शनि का गोचर पार्टी में बड़े विवादों और कुछ अनहोनी घटनाओं के बाद चुनाव में विजय होने के योग दिखाता है। मतलब संघर्ष की स्थिति bjp के लिए भी बराबर बनी हुई है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एनडीए गठबंधन, सिर्फ इंडिया गठबंधन या सिर्फ congress के लिए संघर्ष की स्थिति है। आपसी खींचतान, आपसी उठापटक bjp के अंदर भी दिख रही है जितना इंडिया गठबंधन में है। bjp के नेतृत्व में एनडीए गठबंधन का 400 सीटें जीतने का लक्ष्य जो है ज्योतिषीय दृष्टिकोण से पूरा होता हुआ दिखाई नहीं देता है। तो ये थोड़ा सा मुश्किल टारगेट है। मुझे लगता है कि जैसा मैंने कहा कि bjp अगर अपने दम पर बात करें तो जो पिछला परफॉर्मेंस था उसको बरकरार कर ले जाए, वही इनके लिए बहुत आइडल होगा, बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। मेरा मानना है कि 270 से 300 के बीच में कहीं कुछ bjp की सीट्स होनी चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं सीएम अरविंद केजरीवाल जी की कुंडलियों के बारे में कि इनकी कुंडली और Rahul Gandhi की कुंडली क्या कहती है इस लोकसभा चुनाव को लेकर के। और जैसे केजरीवाल जी की कुंडली के बारे में मैंने पहले भी चर्चा की और पहले भी आप लोगों को बताया, उनकी कुंडली देखते ही कि उसमें भयंकर जो है कष्ट की स्थिति बनी हुई है और कारागार योग उसमें बन रहा था, जिसकी वजह से उनको जेल जाना पड़ा। तो आइए देखते हैं विस्तार से कि आगे अभी अब इनकी स्थिति क्या कहती है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी की जन्म कुंडली की बात करें तो आपकी कुंडली सिंह लग्न की है। आपके ऊपर कर्मफलदाता शनिदेव की महादशा अंतर्दशा 29 मार्च 2024 से ही आरंभ है, जो आपके लिए शुभ नहीं है, जिसके लिए मैंने फलादेश किया था कि इस शनि की दशा में इनको जेल जाना पड़ेगा। कर्मफलदाता शनिदेव की महादशा आपके लिए कहीं से भी शुभ नहीं है। वहीं लग्न में स्थित गुरु बृहस्पति, दशमेश शुक्र और धनेश बुध के एक शुभ योग का निर्माण कर रहे हैं ये तीन ग्रह मिलकर के। राहु लग्न से अष्टम और चंद्रमा से हानि के द्वादश भाव में विराजमान है। आपकी कुंडली में शनि देवता द्वादशेश चंद्रमा के साथ विषयोग में अशुभ स्थिति में विराजमान है। वहीं अरविंद केजरीवाल जी की कुंडली में हानि के बारहवें भाव में स्थित मंगल और सूर्य दोनों सर्प द्रेष्काण में होकर के अशुभ योग एक और बना रहे हैं, जिससे कारावा, कारागार का एक मजबूत योग बनता है। कारावास की स्थिति आपके लिए बन रही है। इन सब अशुभ योगों के चलते ही केजरीवाल जी को वर्तमान में जेल में रहना पड़ रहा है और लोकसभा चुनाव में पूरी ताकत से आपकी पार्टी लड़ नहीं पा रही है। अब बात कर लेते हैं Rahul Gandhi जी की कुंडली के बारे में। देखिए, इन लोगों की कुंडली में बहुत डिटेल में मैं इसलिए नहीं गया क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने इनकी कुंडली में कौन सा ग्रह कहाँ बैठा, क्या योग है, क्या जन्म तारीख है, ये सब हम लोग चर्चा कर चुके हैं पहले।
तो congress के सांसद Rahul Gandhi जी की कुंडली तुला लग्न की है, साथ ही इनके लग्न और नवांश कुंडली में गुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में स्थित हैं, जो कि पंचम स्थान में स्थित राहु और नवम स्थान में बैठे सूर्य और मंगल को दृष्टि दे रहे हैं। वहीं Rahul Gandhi पर राहु की महादशा भी चल रही है और गुरु की अंतर्दशा चल रही है, जो इनके लिए बहुत शुभ नहीं है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में congress को हार का सामना करना पड़ा। पंचम भाव में बैठे हुए राहु की महादशा में चल रही वर्गोत्तम गुरु की अंतर्दशा आपको लोकसभा चुनाव में कुछ लाभ अवश्य करा सकती है, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि Rahul जी को या आपकी आपकी पार्टी को सीधे सीधे कहीं से सत्ता मिल जाए या आप सीधे राजयोग प्राप्त कर लें, सीधे सत्ता में आने का योग आपको या आपके गठबंधन को कहीं से बन नहीं रहा है। पहले से स्थिति जरूर सुधरेगी। 45-46 congress के सांसद थे, हो सकता है 100 हो जाएं, मुझे तो उसमें भी थोड़ा सा संदेह लगता है, लेकिन स्थिति सुधर सकती है। अभी सीधे सीधे सत्ता में आने का योग कहीं से भी Rahul Gandhi के लिए, केजरीवाल जी के लिए या इंडिया गठबंधन के लिए बनता दिखाई नहीं देता है। तो दोस्तों, जो कुछ भी मेरी थोड़ी बहुत समझ थी उस बारे में मैंने आपको बताया, और मैंने पहले भी कहा कि मैं कोई बहुत बड़े दावे नहीं करता। इस सारे अध्ययन से एक ही बात समझ में आती है कि कुंडली को देखते हुए हम लोगों ने दोनों तीनों पार्टियों की भी कुंडली देख ली, congress की भी देखी, इंडिया गठबंधन की भी देख ली और bjp की भी देख ली, दो तीन जो बड़े देश के नेता हैं उनके बारे में भी चर्चा कर लिया। समझ में ये आता है कि सीटें भले कुछ कम हो रही हो, modi जी की ही सत्ता बरकरार रहने वाली है, सत्ता में वापसी modi जी ही करेंगे। और अभी कहीं से भी दूसरे गठबंधन के लिए, इंडिया गठबंधन के लिए ऐसा योग नहीं है कि सीधे वो सत्ता को जाकर के संभाल लें। तो आप लोगों से बार-बार आग्रह करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। मैं ये बार-बार आग्रह आप लोगों से करता हूं कि सब्सक्राइब करिए, क्योंकि अभी मैं अपने चैनल का एनालिटिक देख रहा था, 99.3% दर्शक जो हैं वर्तमान समय में वो नॉन सब्सक्राइब दर्शक हैं। अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो जो मेरे वीडियोस आते हैं उसका टाइमली नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, कोई भी एक भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो पाएगा। ये सारी जानकारी शास्त्र से जुड़ी हुई बहुत महत्वपूर्ण जानकारी और आपके लाभ की, आपके हित की जानकारी है। तो इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. नमो नारायण।